बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। As Salam Alaikum. कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ मज़ेदार से Creamy Chicken Buns. बहुत ही यम्मी सी Recipe है, आप इसे इवनिंग Snacks में एंजॉय कर सकते हैं। तो उसके लिए हमें डो तैयार करनी है। डो बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो कप मैदा ले लिया है। इसमें वन टीस्पून मैं नमक शामिल करूँगी, वन टेबल स्पून चीनी शामिल करूँगी। इसके बाद यहाँ पे एक अंडा है, मैं वो शामिल करूँगी। इसे रूम टेम्परेचर पे लेना है, ठंडा इस्तेमाल नहीं करिएगा। वन टेबल स्पून मैंने इसमें ईस्ट शामिल की है, ख़मीर। और यहाँ मेरे पास टू टेबल स्पून ऑयल है और हाफ़ कप मेरे पास यहाँ पे दूध है। दूध मैंने थोड़ा सा नीम गर्म इस्तेमाल किया है। आप ऑयल की जगह इसमें बटर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको हम गूंद लेंगे बिल्कुल इसी तरह जैसे हम नॉर्मल अपना आटा गूंदते हैं, वैसे ही इसको गूंद लेंगे अच्छी तरीके से। ये देखें हो गया है तकरीबन। अब मैं इसको डेढ़ से दो घंटे के लिए राइस होने के लिए रख दूंगी। इसके ऊपर ऑयल लगा के इसको अच्छे से ग्रीस कर लेंगे और अब मैं इसको कवर करके रख दूंगी कम से कम डेढ़ से दो घंटे के लिए, तब तक कि हमारी डो अच्छे से राइस हो जाएगी। इसे रख देते हैं और जब तक कि हम अपनी चिकन की स्टफिंग तैयार कर लेते हैं तो उसके लिए मैंने यहाँ पे 250 ग्राम बोनलेस चिकन ली है। उसमें वन टीस्पून मैंने नमक शामिल किया है, वन टीस्पून मैंने इसमें ज़ीरा पाउडर शामिल किया है, वन टीस्पून इसमें पेपरिका पाउडर जाएगा। उसके बाद मैंने इसमें वन टीस्पून विनेगर शामिल किया है और वन टीस्पून ही मैंने इसमें लाल मिर्च पाउडर लिया है। इसके बाद मैंने इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट शामिल किया है वन टीस्पून। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद मैं इसे पंद्रह से बीस मिनट के लिए रख दूंगी। अब एक पैन ले लेंगे, इसमें मैंने टू टेबल स्पून ऑयल शामिल किया है। उसमें हमने जो चिकन पे मसाला लगा के रखा था वो डाल के इसको अच्छी तरह से हम भून लेंगे। जब तक कि इसका कलर चेंज नहीं होता, जब तक कि मैं दो से तीन मिनट इसको अच्छे से भून लूँगी ऑयल में। अब मैं इसमें टू टेबल स्पून पानी शामिल कर रही हूँ। पानी शामिल करके मैं इसको कवर करके रख दूँगी दस मिनट के लिए, तब तक कि चिकन हमारी अच्छे से टेंडर हो जाएगी। ये देखिए अब मैं इसे कवर करके रख दूँगी दस मिनट के लिए। दस मिनट बाद हम अपनी चिकन चेक कर लेते हैं। ये देखें चिकन बहुत अच्छे से हो गई है टेंडर। अब मैं इसे दो से तीन मिनट के लिए अच्छी तरह से भून लूँगी ताकि इसमें जो थोड़ा बहुत भी पानी है वो भी ड्राई हो जाए। ये देखें हो गया है। अब इसे भून के मैं इसे एक बाउल में निकाल के रख दूँगी।
इसके बाद हमें इसका वाइट सॉस रेडी करना है, तो उसके लिए मैंने यहाँ वन टेबल स्पून बटर लिया है। उसमें वन टेबल स्पून ही मैं मैदा शामिल करूँगी, इसे मिक्स कर लेंगे। उसके बाद मैं इसमें हाफ़ कप दूध शामिल कर रही हूँ। दूध शामिल करके इसे चम्मच से या विप से आप फ़ौरन चलाते रहिएगा, इसमें लम्स नहीं बने। ये देखें बहुत अच्छे से स्मूथ सा इसका पेस्ट बन जाएगा। इसके बाद मैं इसमें स्पाइस शामिल करूँगी। One teaspoon red chilli flakes, one teaspoon सफ़ेद मिर्च पाउडर, वन टीस्पून काली मिर्च पाउडर और वन टीस्पून ही मैं इसमें नमक ऐड करूँगी। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये मेरे पास चेडर चीज़ है, वो एक स्लाइस मैंने डाल दिया है। और हाफ़ कप मेरे पास यहाँ पे फ्रेश क्रीम है, वो भी इसमें ऐड करके इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। ये देखें हो गया है। अब जो हमने चिकन रेडी करके रखी हुई थी वो इसमें ऐड कर दूँगी मैं चिकन। पाँच से छः मिनट मैं इसे अच्छी तरह से कुक कर लूँगी ताकि हमारी स्टफिंग अच्छे से थिक हो जाए। हमें इसकी स्टफिंग पतली नहीं चाहिए, थोड़ी सी हम इसको थिक ही रखेंगे। ये देखें ऐसे ही हमें चाहिए थी। अब ये हो गई है बिल्कुल रेडी। इसे निकाल के साइड में रख देते हैं और अब अपनी डो चेक कर लेते हैं। डो को मैंने दो घंटे के लिए रखा था राइस होने के लिए। दो घंटे में ये बहुत अच्छे से राइस हो गई है। ये देखें अब मैं इसे नीट कर लूँगी। जैसे हम आटा गूंदते हैं वैसे ही इसको बना लिया करें, बहुत आसानी से बन जाती है डो। ये देखें बहुत अच्छे से इसको फ्लोर पे रख के मैं नीट कर लूँगी। ये हो गया है। अब मैं इसका एक बड़ा सा पेड़ा बना लूँगी और अब हम इसको कटिंग कर लेंगे। जितने भी आपको बंस बनाने हैं उतने हिसाब से आप इसको कटिंग कर लें। अब इसकी मैं बॉल्स बना लूँगी। इतनी डो में मैंने पाँच बॉल्स इसकी रेडी की हैं, आप चाहें तो इसमें छः भी बन सकती हैं। अब मैं इसे कवर करके रख दूँगी दस मिनट के लिए। इसे आपको खुला नहीं रखना, इसे थोड़ा कवर करके ही रखिएगा वरना तो ये ड्राई हो जाएंगे। इसके बाद मैंने यहाँ एक बेकिंग ट्रे ले ली है, आपके पास जो भी अवेलेबल हो आप उसमें बेक कर सकते हैं। इसे अच्छी तरह से मैं ऑयल से ग्रीस कर लूँगी। इसके बाद हमने जो पेड़े रेडी करे थे वो एक ले लेंगे और अब हमें इसमें एक शेप देनी है, तो उसके लिए मैंने यहाँ एक मेजरिंग कप लिया है। इसकी बेस से हम इसमें शेप दे देंगे। आप कुछ भी इस्तेमाल कर सकते हैं, किसी भी कप की बेस से या किसी भी ग्लास की बेस से इसको शेप दे सकते हैं। ये देखें अब मैं इसको हाथों से अच्छे से शेप दे रही हूँ। इसमें हमें बेसिकली बीच में थोड़ा सा होल करना है। इसके बाद मैंने एक अंडा बीट किया था, वो इसके साइड्स में अप्लाई कर देंगे और उसके ऊपर मेरे पास यहाँ पे सफ़ेद तिल हैं, वो मैं साइड पे स्प्रिंकल कर दूँगी।
इसके बाद यहाँ पे मेरे पास मोज़रेला चीज़ है, वो बीच में डाल देंगे और उसके ऊपर जो हमने चिकन की स्टफिंग तैयार की थी वो उसके ऊपर डाल देंगे अच्छी तरह से, जितनी भी आपको चाहिए। उसके ऊपर दोबारा से मैं चीज़ डाल रही हूँ, आप चाहें तो चेडर चीज़ और मोज़रेला चीज़ दोनों मिक्स करके भी इसमें डाल सकते हैं। इसके ऊपर मैं कुटी हुई लाल मिर्च थोड़ी सी स्प्रिंकल कर रही हूँ और थोड़ी सी यहाँ पे मेरे पास ऑरेगानो लीव्स हैं, वो भी स्प्रिंकल कर देंगे। ये देखें हो गया है। अब मैं साइड पे इसको दोबारा से थोड़ा सा अंडा अप्लाई कर रही हूँ। यहाँ मैंने एक पतीले में स्टैंड रख के उसको पहले ही प्री हीट करने रख दिया था पंद्रह से बीस मिनट के लिए। ये हो गया है, बहुत एहतियात से इसको इसमें रख देंगे और बीस मिनट के लिए मैं इसे बेक होने के लिए रख दूँगी लो फ्लेम पे। बीस मिनट बाद हमारा Creamy Chicken Buns बिल्कुल रेडी है। ये देखिए इसका बहुत अच्छा सा कलर आ गया है। मैंने बाकी भी ऐसे ही रेडी कर लिए थे और ये बहुत ही मज़ेदार से बनते हैं। ये देखें हमारे बंस बहुत मज़ेदार और सॉफ्ट सॉफ्ट से रेडी हुए हैं। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इवनिंग Snacks में या हाई टी पार्टीज़ में भी आप इसको रख सकते हैं या आप इसे बच्चों को लंच बॉक्स में भी बना के दे सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार सी और यम्मी सी डिश है, तो आपने ज़रूर ट्राई करना है। मुझे अपना फ़ीडबैक ज़रूर देना है आपको कैसी लगी। और अगर वीडियो पसंद आई है तो इसे प्लीज़ अपनी फ्रेंड्स और फैमिली में ज़रूर शेयर किया करें। और अभी तक कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस किया करें, उससे आपको मेरी आने वाली हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले देखने को मिलेगी। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।